तो असलाम अलेकुम फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चैनल मैं हूँ हक्नमाज मलिक और आप देख रहे हैं हक्नमाज मलिक व्लोग्स तो फ्रेंट्स जैसे आपको पता ही है दो तीन दिन से मोसम बहुत ही खराब है और अभी हम हैं अपने घर मलिकपुरा में और आपको हम थोड़ा दिखाएंगे दिरिया वाली साइड लड कितना आया है तो फ्रेंट्स जितना हो सके अवाइड करो घर से बाहर निकलना घर में ही रहो बच्चे छोटे बड़े जो भी है सब घर पे ही रहो क्यूंकि बारिश का कोई भरोसा नहीं है कबी भी आ सकती है और खास करके कहीं दरिया क्रास करना हो या नाला क्रास करना हो उन जगाऊं पर बहुत कम जाओ आज आज आप देख सकते हो बारिश कंटीनियू है और सामने मलिकपुरा की मार्केट रही पूर दर फ्लड आ रहा है नीचे देख लो आप देख लो ने ऐसे चोटे बच्चे थे यह भी देख रहे थे नीचे फ्लड इनको भी ने बहगाया मैंने का वापिस निकल जाओ तर की तरह सारे लोग देख रहे हैं अभी नीचे फ्लड इस पूल पर हम चलते हैं थोड़ा अ यहां से हम आपको दिखाएंगे कि पीछे से कितना फलट आया है। यह देख लो आप अभी इस साइड जब यह मोसम ठीक होता है तो यह छोटी सी नदी होती है। और अभी देख लो ऐसा लग रहा है कि चिनाब के बराबर है अभी। इस साइड अभी इतना है तो चिनाब में क्या हाल होगा अभी चिनाब का लेवल अभी बहुत ही ज्यादा होगा है वहाँ देख लो यह जो नीचे से दिवार है यह पूरी पूरा इस मलिक पूरा मार्किट को प्रोटेक्ट कर रही है उस साइड एक नई दिवार और है अगर वो नहीं होती तो अभी पानी कहा कहा गया होता अभी पानी पीछे निकल गया होता कुछ लोग क्या सोचते हैं कि हम देरिया के पास में जाएं इस टाइम फ्लड जब आता है तो लकड़ी के बहाने जाते हैं तो खुदारा में एक बार फिर से आपको बताता हूँ कि ना जाएं बहतर रहेगा अगर आप निकल जाते हो अभी देरिया वाली साइड तो दुबारा जिन्दगी नहीं मिलने वाली है इस साइड देख लो अभी भी साइड में दिखा रहा हूँ आपको लोग अभी भी वहां से देख रहे हैं बस सोच रहे हैं कि लकड़ी आ जाए हम पकड़ लेकिन ऐसा ना करें बैत बहतर रहेगा दिनाव नहीं है तो फ्रेंट्स वेदर अब दो तीन दिन ऐसा ही रहेगा कंटिन्यू जिसी साब से लास्ट दो दिन से बारिश आ रही है नेक्स्ट तू थी डेज सेम वदर रहेगा इसलिए अपना थोड़ा ख्याल रखे मेरे साथ अबी राजू भाई है इसका नाम असली इम्रान है तो इम्रान भाई अच्या लोगों को क्या शेतरनाख बारिश हो रही है यह बेखे आप मलिकपुरा के महारिकिस के नजदीक जो है इसका बड़ा सहलाब आरता है जिसे महारिकिस को काफी खत्रा हो सकता है अगर ऐसे मेरा कहना तो यह होगा कि अगर रात बर ऐसे ही बारिश रही तो काफी नुक्सान हो सकता है मलिकपुरा में तो मलिकपुरा महारिकिस के नजदीक से यह था मलिकपुरा वाला जो इसकिया वहाँ है काफी तेर सी से अभी चल रहा है जिसे महारिकिस को काफी नुक तो कपी अच्छी बात है इनों ने कही तो मैं आपको एक बार फिर से बता हूं, इस बारिश में अपना ख्याल रखें तो हम इस वीडियो का भी खितम कर रहे हैं तो अमीद करता हूं कि आप सब अच्छे से रहेंगे, अपनी हिफाद़्थ पर रहेंगे, वीडियो को शीयर क झाल झाल झाल